कुछ मालूम है आपको?
क्या कहना चाहती हो रानी?
हाँ। पत सनम प्राण प्यारे बलम बर सजन, आरे सुत तारे नैनो की शमशो कमर। क्या सबब आप करते करते तलाशी नहीं, बर के काबिल हुई मेरी लगते जिगर।
ये चंद्र बदनी अरे सुननी तुम्हारे बचान, और सुन के मेरा जिगर धीर धरता नहीं। देख सानी सुता और गम का सब रात दिन रहता दिल पर चढ़ा टुके उतरता नहीं। एक बात और रानी, कहने की बात यह है, अमित देशों में मैंने पठाई खबर, क्या करूं कष्ट भगवान हरता नहीं। रूप का तेज रवसम अरे सुता का निराख, ब्याहने की कोई इच्छा करता नहीं।
देखो जी, आप मेरी बात सुन लो कान खोल के।
मैं परेशान हूं, मैंने बहुत से देशों में खबर भेजी है।
फिरती आंखों के आगे सियानी सुता, प्राण प्यारे कुछ तो जतन कीजिए। अपनी हासी कराऊंगी हरगिज नहीं, मारी बेटी को खुद ही मरूंगी पिया। प्राणनाथ, मैं बेटी को मार दूंगी, खुद भी मर जाऊंगी।
रानी साहब ठीक है, आप जाओ, बेटी Savitri को मेरे पास भेजो। मैंने उपाय सोचा है, मैं लड़की को आज्ञा दे दूंगा, बेटी आप खुद तलाश करके आइए, मैं वही शादी कर दूंगा।
ठीक है प्राणनाथ।
बेटी Savitri को मजबूर होकर के मुझे हुक्म देना पड़ेगा। बेटी Savitri
जी पिताजी। पिताजी प्रणाम।
खुश रहो बेटी। एक समस्या मेरे सामने मजबूरी है बेटी, सुनो उसे।
क्या समस्या है?
ये ब्याह करने का बेटी समय आ गया, अरे मुझे रहती सब रोज भारी फिकर, पर करूं क्या नृपति कोई बढ़ता नहीं, तेज तेरे से डरते हैं लगते जिगर।
इस सब मैंने सोचा यही लाडली, साथ ले जा वो कुल अपने सामा सफर।
क्या सोचा है पिताजी? कहाँ?
बैठ रथ में सुमरी शाम को जा बुझाओ, ढूंढो ढूंढो सुता अपनी इच्छा का बर। बेटी, जो बाप को नहीं करना था मुझे वो करना पड़ रहा है मजबूरी में।
जी
मैं आपको हुक्म दे रहा हूँ, जाओ बर तलाश करके आओ। जहाँ भी बर तलाश करके आओगी मैं वहीं आपका पाणी ग्रहण कर दूंगा।
मुझे वचन दीजिए पिताजी कि जिसे मैं पसंद करके आऊंगी आप मेरा उसी के साथ विवाह करेंगे।
मैं ये कह तो रहा हूँ।
ठीक है, मेरी सहेलियों को बुला दीजिए और हुक्म दीजिए।
पंडित जी, पंडित जी आपको साथ जाना है और सहेलियों को ले जाओ।
ठीक है, नाव ले जाऊं?
नहीं आप चले जाइए, वो तो सब हाली भवानी सब चले जाएंगे।
महाराज नाव भी तो चाहिएगा, नाव ब्राह्मण दोनों चाहिए।
नहीं जब सब आ जाएंगे, सब आ रहे हैं, चलिए।
ठीक है ठीक है ठीक है, चलो।
ऐसा कहे नृप ने वाहन तैयार कराए, अरे सामान सफर के छकड़ों में लदवाई। सुगड़ बर करती फिरे तलाश, कुल रजवाड़ों में घूमी, कहीं पूर्ण हुई ना आस।
<clears throat> बेटी,
कहिए।
ये जयपुर है, यहाँ के राजकुमार आपको पसंद है?
नहीं नहीं
ये जोधपुर है, यहाँ के राजकुमार पसंद है?
नहीं
ये ग्वालियर है, यहाँ के राजकुमार पसंद है?
यहाँ का तो पसंद है।
नहीं नहीं।
लाचार बिचारी अरे Savitri सुकुमारी, और ऋषि मुनि दर्शन हित बन की तरफ सिधारी। महाराज पहुंच कर तपो भूम दरमियान, अजी दर्शन किए महात्मा, महात्माओं के दिया बहुत सा दान।
बेटी Savitri, ये कितना सुंदर जंगल है, यहाँ आप लोग घूमो, लेकिन सावधान रहना, यहाँ बड़े बड़े खतरनाक जानवर भी हैं, बड़े बड़े जहरीले जंतु हैं, बड़े बड़े लक्कड़ भग्गा हैं, उठा ले जाते हैं इंसानों को, खा जाते हैं।
कहिए। हाँ हाँ, अच्छा अच्छा, आप चिंता ना करें किसी बात की भी।
हाँ, इसलिए हम जब तक अपना खाना पीना तैयार कराएंगे और आप लोग यहाँ थोड़ा घूम लो, ज्यादा आगे, हाँ आगे मत जाना ज्यादा।
हाँ, हम जा रहे हैं जंगल में घूम के आते हैं। ठीक है, नहीं जाएंगे।
यहाँ वैसे भी लोग घूमते रहते हैं, ज्यादा आगे मत जाना।
ठीक है आप जाओ, जाओ, नहीं जाएंगे ज़्यादा आगे। चलो।
ये राजकुमारी आगे रथ बढ़वाया, एक पुरुष वृक्ष पर काटत लकड़ी पाया।
कितने अच्छे फूल हैं ना,
महाराज और देख करे रूप हुई बलिहार, बोली अपनी हम जोलिन से वो Savitri सुकुमार।
बहन तुम्हें कुछ नजर आया जंगल में?
क्या है? मुझे तो कुछ नजर नहीं आ रहा।
इधर देखो, इधर।
नजर तो आ रहा है।
कौन है?
अरे वो बंदर है।
अच्छे से देखो, कौन है पहचानो?
मुझे तो उड़ती उड़ती कोई चिड़िया लग रही है।
नहीं बहन, तुमने चेहरा नहीं देखा है, कितना सुंदर चेहरा है।
और क्या? कैसा चेहरा है?
तुम्हें मालूम है कौन है?
कौन है?
इस शजर पे बशर जो रहा चढ़ सखी, राजसुत की शीश की शक्ल दिखती, लेकिन है मुसीबत ज़दा ये काट लकड़ी रहा, वीर जानी न जावे करम की गति। कोई मुसीबत का मारा है। कितना सुंदर है ये। हाँ हाँ, नरगिसी चश्म चेहरा ये दिपे चांद सा, हूबहू खूबसूरत फर्क नारती।
ये सुंदर है।
बहन, और ये दिले बुलबुल इसी गुल पे शैदा हुआ,
यही है।
ये दिले बुलबुल इसी गुल पे शैदा हुआ, मैं तो इसको ही अपना बनाऊं पति, दिले बुलबुल इसी गुल पे शैदा हुआ।
इससे ही शादी करूंगी, बिल्कुल इससे ही करूंगी।
इससे दाना हो करके बहन बने मती नादान, समझाई समझे नहीं रही कटिंग हट ठान।
समझो
ऐसी कटिंग
मेरी तो यही जिद है।
कौन का कोई कुल का, इससे नाम पता तो पूछ लो,
हाँ ये बात तेरी सही है, नाम पता पूछ के
क्या पता कौन का ये वही।
क्या बोई बोई, तू हर वक्त मस्करी क्यों करती है? अच्छा ठीक है, तू घबरा मत, तू बैठ यहाँ और मैं जाती हूँ, पूछ के आती हूँ कौन है क्या है। मैं तुझसे वादा करती हूँ, अगर ये छत्री हुआ, राजकुमार हुआ तो मैं शादी करूंगी, और छोटी कौम का हुआ तो शादी नहीं करूंगी,
तुम्हें मेरी कसम है।
तेरी कसम। बस हाँ बैठ, नहीं ऐसा नहीं करूंगी।
अच्छा ऐसा मत करना, मैं जा रही हूँ जरा।
अजी लकड़ी काटने वाले साहब जी, श्रीमान जी।
क्या मुझसे कुछ कह रही हैं आप?
जी हाँ, मैं आपसे ही कह रही हूँ, और जंगल में किससे कह रही हूँ?
क्या बात है, क्या कहना चाहती है मुझसे आप?
उतर शजर से आइए शम्स कमर गुलफाम, है कुछ मेरा आपसे बहुत जरूरी काम।
क्या मुझसे आपका बहुत जरूरी काम है?
बहुत जरूरी काम है, आप नीचे तो आइए।
नहीं नहीं।
क्यों?
क्या आपको लकड़ी चाहिए?
ओफो, ये समझ रहे हैं कि मैं लकड़ी खरीदने आई हूँ। लकड़ी नहीं चाहिए।
नहीं, अगर आपको लकड़ी चाहिए तो लकड़ी दूं।
नहीं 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 नहीं, लकड़ी की मुझे जरूरत नहीं है, मुझे तो आपसे कुछ पूछना है।
नहीं, अगर चाहिए तो लकड़ी ले लो।
अरे नहीं नहीं, लकड़ी नहीं चाहिए, आप नीचे तो आइए।
नहीं,
क्यों?
जा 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 जा, सब तेरी मैंने चतुराई ली जान, तेरी बातों में मेरा तो हो भारी नुकसान।
क्या नुकसान होगा आपका?
नीचे उतरे और फिर चढ़े मुफ्त में मुझे देर हो वे भारी, मुझ गरीब से काम क्या है तेरा सुंदर नार।
अच्छा, देर हो जाएगी आप,
आपका मुझ गरीब से क्या काम हो सकता है?
बहुत जरूरी काम है।
और तू ना हक मेरा हर्ज करे, गर मुझे देर हो जावेगी।
तो क्या होगा?
और ये थोड़ी सी लकड़ी देख, जननी मोहे 200 लगावे।
काम मुझे आपसे जरूरी, यदि मैं नहीं ये घास खुदवाऊंगी। उतर आइए डरो मती, मैं काम ना कोई कराऊं। कोई काम। बार बार काम की कह रहे हो तो सुनो क्या काम कराऊंगी।
क्या कराएंगी?
चेहरा चांद आपका देखा और सनम हो गई मतवाली। सुनो क्या काम है। देखो मैं घर वाली बनूं आपकी, बातें करूं नहीं खाली।
ये क्या बात कर रही हैं आप?
सही कह रही हूँ, सही बता रही हूँ। मैं आपसे शादी करूंगी, आप नीचे उतर आइए, जल्दी आ जाओ,
बेटी हमसे क्यों मजाक कर रही हैं तुम और शादी हमसे।
कसम से।
जा अपनी राह ले, क्यों दिल लगी उड़ाती है। जा अपनी राह ले, क्यों दिल लगी उड़ाती है।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है।
मस्करी करती है और क्यों मुझको भूल जाती है। मस्करी करती है बस आग को दिखाती है।
सुनो, शजर से आओ उतर के न टुकवार करो, हंसी समझो न मेरी बात का एतवार करो।
नहीं नहीं राजकुमारी, आप जैसे कह रही इसी तरह किसी दिन हमारा भी ठाठ था आप जैसा।
हमारे जैसा क्या मतलब, मैं समझी नहीं।
किसी दिन हम भी राजकुमार थे, लेकिन आज इस कर्म की गति का किसी ने पार नहीं पाया।
आप राजकुमार थे?
हाँ जी हाँ, हम पहले राजकुमार थे।
दोबारा बोलिएगा, राजकुमार थे ना?
जी हाँ।
ये भगवान, तेरा लाख लाख शुक्र है। आप नीचे उतर आइए, जल्दी आ जाइए ना, जो आपका नुकसान होगा वो हम पूरा कर देंगे।
अब बताइए आप कौन है, कहाँ रहते हैं, क्या नाम है आपका, आपके माता पिता का क्या नाम है, इतना बता दीजिए।
क्या पूछे है ससमुखी मेरे जाति गोत्र का हाल, ये महामुसीबत सदा हम हैं क्षत्रिय के लाल।
हे विष्णु भगवान लाज रख।
पित धुमत सैन नृपाल और सभ्या हमारी मात है, थी राजधानी साल्व देश जो जहान में विख्यात है।
लेकिन ये आपका ऐसा हाल कैसे हो गया?
अंधे पिता माता मेरे हुए कर्म का फल पाए कर, और ये देख मौका दुश्मनों ने हमारा राज लिया छुड़ाए कर।
फिर आप गुजर कैसे करते हैं अपनी?
अब गुजर यूं ही करते हैं, वन में रहते हैं, लकड़ी काटते हैं, लकड़ी बेचते हैं, अपना पेट का पालन करता है।
मैं शरण हूँ, शरण हूँ, ये शरण हूँ, शरण शरण आए की लाजा निभाओ पिया। मूल फल रूखे सूखे ए जीवा ठंडे गरम, टुकड़े खाऊंगी जैसे खिलाओ पिया।
नहीं राजकुमारी, हमारे पास
मैं तो मन क्रम वचन से तुम्हें बर चुकी, कर मना मत मेरा दिल दुखाओ पिया।
ये तुम क्या कह रही हैं?
राज धन धाम से काम मुझको ना कुछ, अपने चरणों की दासी बना लो पिया। बस अपने चरणों की दासी बना लीजिए और मुझे कुछ नहीं चाहिए।
नहीं नहीं, हम गरीब हैं और आप एक राजकुमारी हैं, भला ऐसे।
तो क्या हुआ, चलिए आपके माता पिता कहाँ, मुझे ले चलिए।
अरे तुम महलों के रहने वाली, और तुम महलों के रहने वाली, मैं एक कुटिया का रहने वाला, बता फिर तेरा मेरा मेरा तेरा मेल क्या, फिर तेरा मेरा मेरा तेरा मेल क्या।
ओफो, तू आसमान का तारा, ओ तू आसमान का तारा, और तू नहीं है जर्रा बेचारा, तेरा मेरा ऐसे ही तेरा मेरा मेल है, देखो ऐसे ही तेरा मेरा मेल है।
नहीं, मैं बहुत गरीब, मैं तो बहुत गरीब हूँ।
जानते हैं, मैं तो सोचती थी अपने महल के पास खड़े होकर के खिड़की में देखती थी कोई राजकुमार आए तो मैं उससे देखूं, और जब बारिश होती थी तो मेरी हालत क्या होती थी।
क्या क्या होती मुझे क्या मालूम।
जब रिम झिम रिम झिम बरसा है पिया, होती रही होती रही होती रही, मैं बादलों के साथ में साथ साथ पिया रोती रही रोती रही रोती रही।
तू खड़ी खड़ी वहां रोती, तू खड़ी खड़ी वहां रोती के तेरे आंसू महल के मोती, बता फिर तेरा मेरा मेरा तेरा मेल क्या।
चलो
नहीं राजकुमारी, अगर आप नहीं मानती हैं तो एक आपसे मैं निवेदन करना चाहता हूं।
सुनिए, इतनी देर हो गई कहते हुए शादी में।
जो मुझे ही बरोता तुम मेरे साथ चाल कीजिए मेरे माता पिता से जिक्र, जो वो देंगे इजाजत तो मैं बरूंगा तुम्हें, कीजिए दिल में सबर, कीजिए दिल में सबर।
सच? अच्छा, हाँ, नहीं तो सुनो, तुम्हारे माता पिता ने मना कर दिया तो
तो नहीं करूंगा।
शादी करोगे या यहीं जान दे दूं अपनी?
नहीं नहीं, आप मेरे माता पिता के पास चलिए।
पहले हाँ करिए, पहले ये कहो मैं शादी करूंगा।
नहीं, हाँ तो अगर मेरे माता जी ने कह दिया, पिताजी ने कह दिया तो मैं जरूर कर लूंगा।
सबके माँ बाप चाहते हैं कि हमारे बच्चे की शादी हो, पहले कहिए आप।
तो ऐसा बच्चा कौन है? नहीं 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 राजकुमारी, ऐसा नहीं, ऐसा तो नहीं राजकुमारी,
नहीं कहोगे? बोलो, नहीं कहोगे?
नहीं, इससे लकड़ी कटती है, आदमी नहीं कटता है।
देखो करती है कि नहीं।
नहीं नहीं, मेरे आप चलिए, मैं आपसे कहता हूँ और मैं कोशिश करूंगा।
मारू ऐसे कहो ना, कोशिश करूंगा।
हाँ कोशिश करूंगा, आप मेरे
कोशिश करोगे तो काम बन ही जाएगा।
नहीं, अगर आप चाहती हैं तो मैं कोशिश करूंगा, आप चलिए मेरे साथ।
चलिए
मुझे दीजिए। नहीं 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 नहीं, आप नहीं, आप राजकुमारी, नहीं नहीं, आप मुझे दीजिए,
मैं ले चलती हूँ। आपका वजन मेरा वजन। नहीं नहीं नहीं, मैं नहीं नहीं नहीं, मैं लेकर चलूंगी।
आप राजकुमारी हैं।
अरे अम्मा,
दादा Satyawan के
अरे अम्मा, Satyawan की
तुम अम्मा चौके तो पहले थे मोकू,
क्या बात है गई तो फिर वो वैसे ही बोलो जाए।
पहले सत। अभी लल्लू ना आयो
अभी छोरा आयो ना, बताओ हमारे पेट में मुंह से कूद रहे, कितनी देर है गई, पूरा दिन निकल गया छोरा आज कहाँ फंस गो जाए के, कहीं दुश्मनन के चक्कर में तो ना आएगा, उनसे ही डर लगे।
ना ना, ऐसो ना होगा। अरे ऐसो ना होगा हमारा लल्लू, ऐसो ना है, आरो होगा, बैठ जाओ।
अरे दुश्मन दुश्मन घेराम थे डोल ले, हमारा राजपाट छीन लियो, हम पे छोड़ो कहा दुश्मनन ने, भाई को डर लगे मोए।
भगवान जो भगवान ने नसीब में लिख दियो भाई कोई बैठ ना सके,
बात हम भोग ही रहे हैं,
तो बैठ जाओ, आरो होगा लल्लू।
कहाँ रहोगो, इतना समय है को पतो ही ना है।
पिताजी प्रणाम।
अरे अम्मा Satyawan की
फिर वही बात, अम्मा अम्मा। पहले Satyawan का नाम लेकर, तुम्हारी तो 60 बस कुआं में गई,
तेरी तो बोहरे पे धरी है बोझे की, सठा गए सठा गए, तू लठा गई है।
तुम तो सटिया गए हो। हाँ लठिया गई।
ये छोरा आ का कहाँ है?
हाँ लल्लू आ गो।
अरे बेटा Satyawan खुश रहो बेटा, खुश रहो, चिरंजीव रहो, हजारी उम्र हो।
पिताजी प्रणाम।
अरे बेटा कहाँ चला गो तू?
पिताजी मैं वन को लकड़ी लेने के लिए गया था।
लकड़ी लेवे गए हो बेटा, पूरा दिन निकल गो तुम्हें, हमारी क्या हालत है, कब लकड़ियां ने बेचेगो, कल हमारी अंदर है भरेगो।
पिताजी एक बात है, आज मैं एक लड़की लेके आया हूँ आपके साथ, अपने साथ में।
कौन की लड़की आई है? कहा कह रहा है? अरे अम्मा Satyawan की
हाँ अरे Satyawan की कह करो, अम्मा अम्मा मत कह करो।
कहा कह रहा है?
पहले
छोरा ने कह रहा राजा की लकड़ियां ने ले आया हूँ।
राजा की लकड़ियां ना लायो।
अरे मरबावे को का बेटा
नहीं पिताजी, ये बात नहीं है।
ना रानियों कह रहा है राजा की लड़की आई है।
हाँ राजा की लकड़ियां की तो कह रहा हूँ मैं, और क्या भुस में लठ दे रहा हूँ।
नहीं पिताजी। लाला समझा आपने?
राजकुमारी, राजकुमारी।
राजकुमारी
हाँ
हाँ
कहूँ राजा की राजकुमारी आई है, क्या हमें बनवावेगी क्या यहाँ से भगावेगी?
हाँ, वो मेरे साथ।
अरे
नहीं पिताजी, वो आपसे मिलना चाहती है।
क्या कह रही है बेटा
बता दूं मैं?
बता दे।
मुझे शर्म लगती है पिताजी कहने में।
ना बेटा शर्माए मत, बता दे
शर्मावे मत बेटा, खुल के कहे, हमने दिनाने जन कैसे काट रहे हैं यहाँ।
वो पिताजी मुझसे शादी करने की कहती है।
अरे अम्मा Satyawan की
कहाँ है वो? हाँ फिर वही अम्मा, पहले Satyawan का नाम लेकर पहले अम्मा पहले कहोगे।
बताओ, अब मेरी उम्र शादी लागे क्या मैं शादी करूंगा?
तुम तो सटिया रहे हो, शादी करूंगा शादी करूंगा। अरे तुम्हारी ना कह रही, Satyawan की कह रही है।
और कौन की कह रही है? अच्छा बेटा Satyawan की कह रही है, बहुत बढ़िया बात है, बहुत बढ़िया बात है बेटा।
हाँ
एक काम करो,
तो क्या करें,
मैं
वादे पूछो सही।
कहाँ है वो लड़की?
राजकुमारी आओ, मेरे माता पिता बुला रहे हैं तुमको।
चिरंजीव रहो बेटी, खुश रहो।
खुश रहो बेटी। बेटी
बेटी कैसे आना हुआ?
क्या बात है?
दोनों कर जोर दासी की है दंडवत, अर्ज करती हूँ छू के तुम्हारे चरण। मेरे दिल के दर्द को निवारण करो, मैं शरण हूँ शरण हूँ शरण हूँ शरण। माताजी,
हाँ
हाँ।
अपने बेटे की बरनी बना के मुझे कीजिए मेरी सासू फिकर को हरण। जो न बिनती सुनो तो ना मैं जिंदा रहूं, ये प्रण कर लिया है यहीं पे मरण।
अरे राम राम राम, ये क्या कह रही है? ऐसा मत करे अभी।
बेटी।
ए सुनैनी समुख सुंदरी कौन तुम, सारा किस्सा मुफस्सिल सुनाओ मुझे। कहाँ रहो, किसकी दुख्तर और क्या नाम है, ना छुपाओ सही सच बताओ मुझे। कायदे से अदब से व रंग रूप से भूप की सी सुता तुम दिखाओ मुझे। यहाँ पे आने का मतलब और तुम्हारा है क्या, क्या सबब जो कि सासू बनाओ इन्हें। बेटी कहाँ की रहने वाली हो, कहाँ तुम्हारे माँ बाप को नाम है और तुम्हारी कहाँ इच्छा है?
पिताजी से कैसे बात करूं?
कोई बात नहीं है।
माताजी से बोलो ना, मैं नहीं बोलूंगी पिताजी से।
माताजी आप बात करिए, वो राजकुमारी ये कह रही है मैं पिताजी से नहीं बोलूंगी।
हाँ बेटा। अच्छा ठीक है,
तू बात कर को हजे की थाली है जब से चुपचाप।
बैठ जाओ, तुम बैठ जाओ, मैं बात कर लूंगी।
हाँ बोले भी ना जा रहा, बैठा ले वो
हाँ हाँ मैं बात कर लूंगी।
राजकुमारी काम बन जाएगा।
चबूतरा, बैठा ले वो चबूतरा पे, गिर ना जाऊंगा कुआं में।
अच्छा ना बैठ जाओ, ना ना गिरोगे ना। बेटी हमें ये बताओ, तुम्हारे माता पिता का क्या नाम है और तुम किस नगर के रहने वाली हो और तुम्हारा क्या नाम है, तुम यहाँ किस कारण से आई हो?
हाँ माता जी। माता मेरी माधवी, पिता अशपति नाम, Savitri मुझको कहे मेरा मद्र देश है ग्राम।
हाँ। अच्छा, मध्य देश के रहने वाली हो।
मेरे पिता को जब नहीं पाया मेरे अनुरूप बर, मजबूर हो मुझको दिया बर ढूंढने का हुक्म कर।
हाँ।
उस हुक्म की तामील करने को चली तज पित भवन, बर की तलाशी करन को हुआ मेरा यहाँ आगमन। माता जी, मैं मोहित तुम्हारे पुत्र पर हो गई हूँ दिलो जान से, पाणे ग्रहण चाहूं कराना Satyawan सुजान से।
हाँ बेटी। बेटी बात तो तुम सब सही कह रही हो, मगर हम क्या करें बेटी, हम गरीब आदमी हैं। बेटा Satyawan जंगल में से लकड़ियां काट के लाए, जब हम अपनी गुजर करें हम कैसे शादी कर लेंगे बेटी?
शादी आप कर सकती हैं, सिर्फ आप हाँ कर दो।
अरे अम्मा Satyawan की क्या कह रही है छोरी?
फिर वही अम्मा अम्मा। जी छोरी जी छोरी का कहेगी तुम अम्मो थे अम्मा ही अम्मा अम्मा ही अम्मा कहते हो, पहले Satyawan को नाम लेकर आओ।
क्या की कह रही है?
यो कह रही है कि अपने लड़का के संग में ब्याह कर लो मेरा ना।
मान ना रही तुम्हारा कहना, खूब समझा ले, कोई बात ना है, चोखो ब्याह है जागो छोरा को।
हाँ हाँ बात तो सही है,
हाँ तेरे हाथ की हथौड़ी छूट जाएगी।
तो ऐसा करो।
हमें समय ते जो क्या खवा दे करेगी बहू बना के, और समय ते नवा दे करेगी। बता 6 महीना है ये बिना नहाए मुँह आज मेरे इतनी जुआ पड़ रही है शरीर में, खाए जा रही है मेरा खून है।
हाँ अब ऐसा करो, Satyawan से तो पूछ ले क्या बाकी मन पे है या ना है।
हाँ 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 छोरा से पूछनी चाहिए।
हाँ
बेटा Satyawan, यही हो बेटा।
पिताजी,
बेटा तेरे मन पे कहा है बता दे,
पिताजी, पिताजी मेरे मन पे कुछ नहीं है, हो चाहे मत हो, कर लो चाहे मत कर लो, आपकी मर्जी है जो कुछ करेंगे जो।
ना बेटा बता दे।
चेक कर लियो
हाँ
हाँ चाहे कर लो।
बेटा, तेरे भीतर लड्डू फूट रहे। अरे
पिताजी कैसी बात करते हो।
दादा हाँ
अम्मा छोरा के लड्डू फूट रहे भीतर ही भीतर मन में।
तो ठीक है, मैं जा छोरी से कह दे रही हूँ।
कर लो, हाँ तुम कह दो और हमारा छोरा मैं समझा दूँ।
हाँ ठीक ठीक है बेटी,
हाँ कह दो तुम,
जी माता जी।
हम शादी कर लेंगे, मगर एक बात है बेटी,
क्या?
वो मैं सब समझा दूंगा।
हम हाँ समझा दो।
बेटा Satyawan देखो खुशामद में ही आमद है बेटा, राजकुमारी से प्रेम से बात करियो बेटा, और रास्ता पूरी रास्ता में समझा तो ले जाइयो।
पिताजी। हाँ। अच्छा।
और देख और कोई आदमी देख ना ले, आजकल बड़े भांजी मारने वाले दूसरे की छाने नहीं किसी देर में उतार दे, इतने दुष्ट लोग या दुनिया में घूम रहे हैं।
हाँ, काम बिगाड़ देते हैं।
बेटा सबकी नजर बचा के चुपचाप ले जाइयो राजकुमारी है, और भाई घर पहुंचाया, मीठी मीठी बात करियो, जैसे जब तेरी माँ में लायो, जब मीठी मीठी बात करी मैंने यहाँ से, जाके मुंह में शरबत पिबायो मैंने जब।
ठीक है लल्लू को तो शर्म
हाँ
चीनी हमारे यहाँ तो पिताजी चीनी भी नहीं है,
करे करो।
अब आ जाएगी।
गुड़ नहीं है।
और बेटी अपने यहाँ से बारात ले आई हो, पंडित नाऊ नेगी जो सब सामान है वहीं से आवेगा। हमारे यहाँ तो कछु है ना, हम तो कहा बता में या जंगल में पड़े या झोपड़ी में जनाने काट रहे
हाँ बेटी हम कैसे तुम्हारे यहाँ आ सकें, हम तीन प्राणी हैं।
तुम अपने पिताजी से कह दो कि मैं सब इंतजाम कर दूंगी,
क्या
ठीक है,
सब कर देंगी?
बारात का भी, खाने का भी, जैसा वो कहेंगे वैसा कर दूंगी।
खाने का भी।
हाँ तुम्हारी देख लो, हमारे पिताजी का यही कहना है कि सारा इंतजाम आपको करना होगा।
मेरे यहाँ कोई कमी नहीं है। ठीक है, ये मेरी जिम्मेदारी है।
और बेटा 1 किलो तम्बाकू की कह दियो, हुक्का पीऊंगा मैंने घरे दिला दो, हुक्का ना
ले पिताजी तुम ये
अरे
पियो।
क्या कहते हो?
सब लिए आवेगी छोरी।
1 क्विंटल लाऊंगी पिताजी के लिए
ए वरना तो या सुल्टाइया बजा रहा हूँ
ओ पिताजी
तम्बाकू।
तो मालूम है कछु।
वो ये कह रही है हमारे यहाँ बहुत तंबाकू है, 1 कुंटल लाएंगी वो।
वो बहुत बढ़िया, गाड़ी में भरवाएंगे तो रथ आएंगे वहां पे, हाँ हाथी घोड़ा सब आएंगे।
रथा आएंगे पिताजी, राजकुमारी है।
और बेटा सब इंतजाम कर ली प्रेम से बेटा, ऐसे खसामत करके ले जा।
ठीक है आप बैठो आराम से।
अरे अम्मा
फिर वही अम्मा अम्मा।
Satyawan की।
तुम्हें
बैठ जा पिताजी आप।
चल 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 भीतर चल, ठंड लग रही है, चल चल झोपड़ी में।
नहीं कुछ शर्म ना है, तुम तो बिल्कुल सटे आ गए हो भीतर चल। लाला बेटी को जहां से लाए हो Savitri को वहीं पहुंचाया हो।
माताजी
हाँ
ठीक है माताजी।
अच्छा
ले जा रही, चल तू झोपड़ी में चल,
राजकुमारी चलिए आप।
चलो आ जाओ।
वो ठंड लग रही है, जल्दी चल झोपड़ी में।
अब बताइए क्या ख्याल है आपका? जब तो कह रहे थे मैं शादी नहीं करूंगा, अब माताजी ने पिताजी ने कह दिया अब हम नहीं करेंगे।
अब तो ठीक है मेरे ये तुम ये क्या कह रही हो तुम?
क्यों?
नहीं नहीं, अब तो आपको शादी करनी बहुत जरूरी है।
अब तो आपकी जबरदस्ती है क्या?
नहीं ओहो,
जैसे हम कह रहे थे ना, या तो शादी करो नहीं मर जाएंगे, ऐसे आप बोलो जब हम कहेंगे।
ये तो सब नहीं, ये तो मन से होता है काम, जबरदस्ती नहीं होता है।
अब मन कैसे चल रहा है आगे आगे?
नहीं तो पहले तो आपका मन था तो मैंने कहा इजाजत देंगे पिताजी माताजी मेरे।
सही बात है ये दामन अब ना छूटेगा मगर चाहे खफा तुम हो, ये दामन अब ना छूटेगा मगर चाहे खफा तुम हो, कहाँ जाऊं कि मेरी जिंदगी का आसरा तुम हो, ये दामन अब।
ठीक।
मैं सर से पाँव तक तेरे ही अश्कों में नहाई हूँ, मैं सर से पाँव तक तेरे ही अश्कों में नहाई हूँ, लरज़ती कांपती तेरे लिए सौगात लाई हूँ, छुपा लो अपने दामन में मेरे गम आशना तुम हो, छुपा लो अपने दामन में मेरे गम आशना तुम हो, कहाँ जाऊं कि मेरी जिंदगी का आसरा तुम हो, ये दामन।
क्या
नारायण नारायण, चिरंजीव रहो राजन। तुमको कुछ चिंता है?
किस बात की महाराज?
बेटी Savitri वर के योग हो चुकी है, तुमने क्या सोचा है इसके लिए?
महाराज मैंने बेटी को आज्ञा दे करके और भेज दिया है कि जाओ अपने मनपसंद वर तलाश करके आओ, मैं उसी के साथ तुम्हारी शादी कर दूंगा।
अच्छा
इसलिए वो अभी आई है, लेकिन मैंने पूछा नहीं है, आप पूछ सकते हो।
ठीक है, अच्छा हम पूछते हैं।
हाँ
नारायण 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 नारायण। बेटी Savitri,
प्रणाम मुनिराज।
तुमने वर तलाश किया,
जी हाँ,
वो कौन है हमको बताओ, क्या नाम है?
Satyawan तो उनका नाम है जिन्हें मैंने पसंद किया है।
अच्छा, हम्म हम्म
सारे देश के वो राजा हैं। दुश्मनों ने उनका राजपाट सब छीन लिया।
हम्म
अब वो बहुत गरीब हैं, लकड़ी काट के अपनी गुजर करते हैं, बस यही है।
ठीक है ठीक है। बेटी Savitri, मैंने समझ लिया उसके गुण अवगुण मैं तुमको बता रहा हूं।
क्या है महाराज?
साल भर से न ज्यादा वो जिंदा रहे, सच कहता हूं इसमें कसर ही नहीं।
क्या नहीं मुनिराज,
आज से एक बरस बाद मर जाएगा, इससे ज्यादा नहीं उसकी कुछ भी उम्र।
आज से
एक साल के बाद आज के ही दिन वो मर जाएगा। उसको छोड़ दो, दूसरा वर तलाश कर लो। नारायण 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 नारायण।
नहीं महाराज, अब मैं ऐसा नहीं कर सकती।
अच्छा
मैंने मनक्रम वचनों से अपना पति माना है। मैं Satyawan के बिना जिंदा नहीं रह सकती। शादी करूंगी तो Satyawan से करूंगी, नहीं तो किसी से नहीं करूंगी।
ठीक है ठीक है ठीक है, हम बहुत खुश हुए। राजन,
महाराज।
हाँ मैंने पूछ लिया है, Satyawan नाम का एक लड़का है, उसके पिता का नाम धुमत सेन है, वो राजा थे किसी समय में, लेकिन सब कुछ ठीक है, तेजवान है, गुणवान है, सब कुछ अच्छा ही है, एक अवगुण है उसके अंदर।
क्या है महाराज?
आज से एक साल के बाद वो मर जाएगा।
ये कुछ भी नहीं हुआ महाराज।
हाँ मैंने तो कह के देख लिया है, हो सकता है तुम्हारी बात मान जाए, उसको समझा तो नहीं मानती है तो हर इच्छा जो है वो ठीक है, चलो।
ठीक है महाराज, मैं कहता हूँ।
हाँ नारायण नारायण।
बेटी,
प्रणाम पिताजी।
गुरुजी ने जो कहा है उसका ध्यान दिया तुमने?
हाँ मैंने सोच लिया है, अब कुछ भी हो पिताजी।
ये तो बड़ी समस्या है।
ठीक है भाई राजन,
बेटी कह रही है।
नहीं पिताजी, मैं तो शादी करूंगी तो Satyawan से, नहीं तो नहीं शादी करूंगी, ये मेरा वचन है।
बेटी कुछ ऐसा नहीं है जो मैंने तुम्हारा दान किया हो?
दान?
हाँ
दान तो आप उस वक्त ही कर चुके जबकि बैठाल रथ में पठाया मुझे, ढूंढ मन माना बर आ उसी संग तेरा। आपने जब ये हुक्म सुनाया था तो दान तो आप जब ही कर चुके थे महाराज।
नारायण नारायण नारायण।
फिर वहीं जाना पड़ेगा उनके पास।
बारात भी इधर ही से ले जानी पड़ेगी पिताजी, सब कुछ उनके पास कुछ नहीं है, बहुत गरीब है वो।
अरे पूरा सर्व सामान जो भी कुछ करना है। चलिए महाराज चलिए, हमें दान करना है, यहाँ करो या वहाँ करो।
ठीक है, चलो ठीक है। नारायण नारायण। चलो सबको इकट्ठा करो, बुलाओ सबको, बारात लेके चलो यहाँ से। ठीक है ठीक है ठीक है। नारायण नारायण नारायण।
कौन से जंगल में है बेटी उनकी झोपड़ी?
आने वाली है, लो आ गए।
ठीक है ठीक है।
प्रणाम
नारायण।
खुश रहो।
महाराज, प्रणाम।
Satyawan तुम्हारा ही नाम है।
जी हाँ महाराज, मेरा ही नाम है।
तुम्हारे पिताजी कहाँ हैं?
वो कुटिया में है।
दोनों को बुलाओ,
पिताजी,
लो रुपा लो भेंट को।
माताजी,
हाँ बेटा,
अरे अम्मा
फिर वही बात, अम्मा अम्मा।
कह दो नारद जी आए हैं।
Satyawan की अभी तक कोई भी ना आयो, हम गरीबन की
हाँ Satyawan की क्या करो,
पिताजी, पिताजी,
कौन शादी करे बताओ। बेटा Satyawan नारायण है, खा जाएगा हमें जंगल में तो
नारद जी आए हैं। नहीं, खाने वाला नाहर नहीं पिताजी,
कल सर्कस में तो छोड़ दिया होगा।
नहीं पिताजी, देवऋषि नारद जी।
अरे वो देवतान के चिट्ठी रसाल, अच्छा वो आए हैं, ठीक है महाराज डंडो,
हाँ हाँ, और वो राजकुमारी के पिताजी भी आए हैं।
चिरंजीव रहो। नारायण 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 नारायण।
ठीक है। तो हाँ
पिताजी, राजकुमारी के पिताजी भी आए हैं।
कहाँ है समझी?
हाँ
तो उन्हें आना चाहिए, नेक को रुपया लाओ मोए।
जाओ समझी से मिलो।
कहाँ है? राम राम साहब,
राम राम साहब।
पूरा खाऊ है, पूरा खाऊ है ये तो
राम राम जी, लाओ
हाँ
पेड़
राम राम
मैं
रुपए आ गए।
साहब, लाओ।
अच्छा अभी नहीं नहीं नहीं, बुढ़ापे में अभी तो बहुत वो इरादे हैं।
कोई बात ना, हल्का सा झटका दियो है। हे समझी तो अभी बननो है साहब।
नहीं, हमारे पिताजी को कम दिखता है ना इसलिए।
समझन कहाँ है? अरे अम्मा
फिर वही अम्मा अम्मा अम्मा।
तेरी समझन कहाँ है?
अरे जी खड़ी है
ऐसा है
बात ये नहीं कि समझने में चटोर के देख लो मैं कैसी।
महाराज। चौधरी साहब,
समझने, अब अबू टटोर हो गए।
चौधरी साहब, भेंट के रुपए की क्या है, हम आपके लिए सब कुछ देंगे और यहाँ तक है कि एक साल के बाद आधा राज कर देंगे लड़की के नाम।
हाँ बहुत अच्छा।
पिताजी फिर झोपड़ी वोपड़ी के।
और यहाँ सब व्यवस्था कर दो। झोपड़ी तो खैर भाई झोपड़ी तो हमें रखनी पड़ेगी ना, हमारी पुरानी झोपड़ी है। हम और तेरी अम्मा तो झोपड़ी में ही रहेंगे।
नारायण नारायण नारायण।
ठीक है, वहीं भजन करना।
अब जो क्या पान ग्रहण करा दो महाराज।
हाँ
नारद देव ऋषि नारद मुनि आगे, फिर काय की कमी रह गई? वो
ठीक है
महाराज जयमाला डलवा दो।
मंत्रों के उच्चारण से गंधर्व विवाह करा देंगे, साधुओं का नियम है ये।
ठीक है ठीक है ठीक है
हाँ ये फूल डालो आप, दे दो लड़की के हाथ में।
बरमाला पहना दो, तो छोरी के हाथ से छोरा के गले में डलवा दो, छोरा के हाथ से छोरी के गले में डलवा दो।
ठीक।
गंधर्व विवाह है गए है जाएगो।
और सब इन लोग अन्य बेचारे जितने आए सब ने जयबे को बैठा रहे, चलो जी बैठो जयबे को। हाँ हमारा तमाकू आ गो ना।
ये बारात इनको पहले जिमा दिया है, तुम्हारे लिए कोई परेशानी नहीं करनी पड़ेगी।
हाँ हाँ एक बात है।
अच्छा ऐसा सुनो चौधरी साहब, जो भी कुछ हमारे पास सामग्री थी यहाँ सब आपको यहीं सब छोड़े जा रहे हैं यहीं।
हाँ जी था, आपने सब कुछ दे दिया, का कोई कमी ना छोड़ी देने में साहब, दुनिया देख रही है, का आपने कोई कसर ना छोड़ी। नेक सी एक कमी तो रह गई है, तुम अगर अपने मन में दुखी ना हो तो ऐसा है कि या होरी तक या समझने यहीं छोड़ जा।
अच्छा ऐसा है क्या? नहीं बताइए।
मैं नेकू है शर्म ना आ रही, मैं का मर गई हूँ।
अच्छा अच्छा अच्छा
अरे ना ना मैं वैसे ही कह रहा हूँ, होरी का महीना है ना।
होरी का महीना है, होरी का।
हाँ बात नहीं। अरे समझन तेरा बना रहे ये श्रृंगार है, समझन तेरा बना रहे ये
अरे मोते ही खेल नहीं है होरी।
पूरा ढाकू है, ढाकू है पूरा।
श्रृंगार है, समझन तेरा बना रहे ये श्रृंगार है, समझन तेरा बना रहे ये श्रृंगार है, समझन तेरे जोबन की अजब बहार है, समझन तेरे जोबन की अजब।
अच्छा, हम लड़की को यहीं आपके पास छोड़े जा रहे हैं, हमारे यहाँ से विदा किए जा रहे हैं।
चलो हाँ यहीं छोड़ जाओ।
नारायण नारायण।
अरे अम्मा चलो
चलो राजन
फिर भाई अम्मा अम्मा आ जाओ।
चलो झोपड़ी में।
चलो।
आइए
नारायण नारायण।
रानी, जो पतिव्रत धर्म की बातें होती हैं वो अपनी बेटी के लिए समझाओ और चलो रवानगी करो।
बेटी Savitri, अपने पति की सेवा करना, अपने सास ससुर की सेवा करना, पति से पहले भोजन मत करना, ध्यान रखना मेरी बात का।
जी माता जी। ठीक है माता जी, जैसी आपकी आज्ञा। अब मैं आज से ही व्रत रखना शुरू करूंगी, क्योंकि जैसे मुनिराज ने बताया था कि मेरे पति खत्म हो जाएंगे, आज से ही मैं अपना नियमों का पालन करना शुरू कर दूं और मैं ऐसे कपड़ों में रहूंगी, ऐसे लिबास पहन के, जेवर पहन के, और मेरे सास ससुर ऐसे फटे कपड़ों में रहेंगे, ये मुझे बिल्कुल हटा देना चाहिए।
Satyawan
माताजी।
बेटा जाओ अपनी बहू को समझाओ, समझे? उसने कपड़े क्यों उतार दिए, क्या बात है, क्यों उदास रहती है, उसको समझा देना। अच्छा मैं जा रही हूँ, और लकड़ी काट के लाना, अच्छा ध्यान रखना इस बात के लिए, ठीक?
ठीक है माताजी। और ठीक है माताजी, वो तो रोजाना का काम है मेरा।
हाँ।
ठीक है।
हे भगवान, जैसा कि मुनिराज ने कहा था, 1 साल के बाद तेरा पति मर जाएगा। आज 1 साल हो गई, आज साल का आखिरी दिन है। हे प्रभु, तुम मेरी रक्षा करना। अब मुझे आज ये करना है, मेरे पति चाहे कहीं भी जाएं, मैं 1 मिनट को अपने पति से दूर नहीं रहूंगी, साथ ही साथ जाऊंगी, देखूंगी ये कहाँ जाएंगे।
कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रहे हैं आप?
Savitri, मेरा तो रोजाना का काम है लकड़ी काटने का,
तो आज तो मैं भी चलूंगी आपके साथ।
लेकिन मैं तुमसे पहले ये कहना चाह रहा हूँ कि तुमने सारा जेवर, अच्छे अच्छे कपड़े क्यों उतार दिए हैं?
हाँ हाँ,
क्या बात है?
मैंने इसलिए उतार दिए हैं कि मुझे वो भारी लग रहे थे, और आप ऐसे रहेंगे और मैं ऐसे वस्त्रों में रहूंगी और गहने में।
नहीं नहीं
हे स्वामी, मेरा गहना तो आप हैं, मुझे गहनों की कोई आवश्यकता नहीं है।
नहीं Savitri, तुम राजकुमारी हो, शायद आपको अपने माता पिता की याद आती हो तो तुमको हम वहां पहुंचवा दें।
नहीं नहीं नहीं, मुझे किसी की याद नहीं आती। मैं तो अब आपके साथ हूँ और मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे तो सिर्फ आप चाहिए। मैंने रंग ली आज चुनरिया हो सजना तेरे रंग में, मैंने रंग ली आज चुनरिया हो सजना तेरे रंग में। देखो, वही जगह है जिस जगह से मेरी आपकी जान पहचान हुई थी। कितनी जिद की थी मैंने उतरने की कि नीचे उतर आओ, नहीं आए थे ना। अब आप लकड़ी काटना ऊपर पेड़ पे चढ़ के और मैं नीचे से बीन बीन के इकट्ठी करूंगी, ठीक है?
क्या तुम लौट के नहीं जाओगे?
मैं नहीं जाऊंगी।
Savitri, तुम क्या कह रही हो?
क्यों? मैं आपके साथ चल नहीं सकती क्या?
नहीं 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 नहीं,
क्यों नहीं चल सकती, क्या बात है?
एक तो 3 दिन से, क्योंकि Savitri तुमने 3 दिन से, एक तो 3 दिन से तुम हो व्रत निर्जला, और दुबला हुआ तन दिलो जान मन, और दुबला हुआ तन दिलो जान मन, तीज रब की तपन, और ये कंकरीली धरान, चौथे चलना पड़े प्यारी नंगे पगन।
मैं ना डरूं। आप सोच रहे हैं कि जंगल में
तो जंगल में बहुत जानवर मिलेंगे, तुम डर जाओगे उनसे?
ना डरूं जंतुओं से और मैं चलूं नंगे पग, ना गिनूं तेज तीखी तपन घाम को। और व्रत की कह रहे हैं आप?
हाँ।
व्रत किया जब से बलियत बलियत बदन में बड़ा, मैं कर सकूं हूँ कठिन से कठिन काम को।
मैं कहता हूँ तुम वापस चली जाओ,
आज तो आप मुझे अपने साथ ले चलिए ना। देखो कितनी जिद कर रही हूँ।
बहुत परेशान हो जाएंगे तुम मेरे साथ।
नहीं, मैं परेशान नहीं होंगी, आप चलिए, मेरे व्रत की चिंता मत कीजिए आप चलिए।
ठीक है तो चलिए फिर। Savitri,
क्या हुआ?
मेरे अचानक सिर में दर्द होने लगा है
सर में दर्द है?
बहुत जोर से।
तो नीचे आ जाइए आप।
देखता हूं मैं। और
आपके सर में दर्द है तो नीचे आ जाइए आप, थोड़ी देर आराम कर लीजिए, उसके बाद देखना।
Savitri मुझसे लकड़ी नहीं कटती है। अब मुझसे Savitri खड़ा नहीं रहा जाता है, मेरे सर में दर्द बहुत जोर से हो रहा।
तो आइए आप लेट जाइए, आइए।
Savitri तुम दबा रही हो। दूना दूना दबाने दबाने से बढ़ता दराद, मानो मस्तक को प्यारी बिदारे कोई फार डारे है हा मेरी खोपड़ी जिस तरह, मानो लकड़ी कुड़ारे से फारे।
ऐसा मत कहो, अभी आराम नहीं है क्या आपको?
नहीं Savitri, मेरा दम निकला जा रहा है मेरा।
हे भगवान, हे भगवान, हे भगवान मेरी मदद करो, हे विष्णु भगवान मेरी मदद करो।
Savitri मेरा सिर फटा Savitri.
ऐसा मत कहो, ऐसा मत कहो।
अब आराम है ना आपको? आराम है ना आपको? बोलिए ना।
Savitri, मुझ पर नहीं बोला जाता है मेरा।
नहीं, आप बात कीजिए, आप बात कीजिए, आप बोलिए मुझसे, कुछ भी कहिए, बोलिए बराबर। नहीं नहीं नहीं, ऐसा मत कहिए। हे भगवान, हे भगवान, सुनो सुनो, सर का दर्द कम हुआ कुछ?
नहीं Savitri, नहीं कम हो रहा।
अभी नहीं कम हुआ? ऐसा नहीं, मैं कोशिश करती हूँ, आपका दर्द नहीं होगा, मैं कोशिश करती हूँ। हे भगवान, हे भगवान, हे विष्णु भगवान, मेरी मदद करो।
जितना तुम दबाती हो मेरा उतना ही दर्द होता है Savitri, मेरा दिल फटा, मस्तक फटा जा रहा है मेरा।
हे भगवान मेरी मदद करो। हे भगवान, नहीं नहीं नहीं,
जाओ Satyawan के प्राण निकाल के लाओ।
बहुत अच्छा, जा रहे हैं।
ऐसा मत कहो, ऐसा मत कहो। आप बोलिए ना, बोलिए ना, बोलिए ना आप।
महाराज, हम Satyawan के प्राण नहीं निकाल सकते हैं, क्योंकि हम Savitri के तेज के सामने जले जा रहे हैं। भगो भगो।
देखो Savitri, वो कौन है वो?
मैं चलता हूँ, जिस समय भूचाल आता है, जमी तो जमी, आकाश भी दहल जाता है। खुलाता हुआ शेर आए, घुराता हुआ शेर आए तो आंखें निकालू, सीना जमी का फाड़ के मैं पानी निकालू। <laughs> दूतों की सामर्थ्य हो सकी कि Satyawan के प्राण निकाल के ले जाए, क्योंकि वो तेजेश्वरी पतिव्रता है। मेरी भी हिम्मत नहीं पड़ रही है, लेकिन मुझे अब Savitri के पास में खड़ा होना चाहिए।
प्रणाम महाराज। महाराज, आप कौन हैं? यहाँ किस लिए आए हैं?
लगता है कोई देवता है, इनसे पूछना चाहिए। निश्चय कोई देव हो, देव आपका अंग, किस कारण कीनी कृपा तो वर्णो प्रभु प्रसंग। सब चरित्र वर्णो आपनो, बोलो न कैसे मौन हो। दीजे बता शुभ नाम अपना, हे दयालु कौन हो।
ये पतिव्रता है, इसको अपना नाम तो मुझे बताना ही पड़ेगा। सुनो पतिव्रता, तुम मुझे नहीं जानती हो, मैं अपना तुम्हें परिचय दे रहा हूं।
हाँ महाराज।
तू पतिव्रता इस सबब ना और भेद छुपाऊं, आए तपेश्वरी तो मैं अपना ये नाम बताऊं। सुन सुता और मुझे सब कहते हैं यमराज धर्मराज। मेरे दो नाम किस वजह से है?
किस वजह से महाराज?
जो पापी मनुष्य होते हैं उनके लिए मेरा नाम यमराज है, और जो धर्मात्मा पुरुष होते हैं, अच्छे कर्म करते हैं, उनके लिए मेरा नाम धर्मराज है।
जय हो महाराज।
अरे नृपसुता मुझे सब कहते हैं यमराज के प्राण प्राण तेरे, और ये पत के लेने को मैं आया हूं आज।
नहीं महाराज, ऐसा मत कहिए, ऐसा मत कहिए, ऐसा मत कहिए। महाराज क्षमा कीजिए, एक बात कहूँ आपसे।
क्या पूछना चाहती हो?
मैंने कुछ सुना है।
क्या सुना है?
पंडित स्वामी ये जन ऐसा बतलाते हैं कि यमदूत प्राण मन सौ के ले जा।
महाराज मेरे पति के लेने हित प्राण, ये जी आप स्वयं कैसे कैसे आए हो, इसका करो तुम।
सत्य कहती हो कि जिस समय इंसान की, मनुष्य की मृत्यु होती है, उसके प्राण लेने के लिए मेरे दूती आया करते, मैं नहीं आया करता।
हाँ महाराज।
लेकिन इसका कारण है, और ये प्रीतम तेरा ये धर्म अगी गुणियत भारी, और ये तू भी बराले सती शिरोमणो भारी।
क्या महाराज?
तेरा पति जो है एक बड़ा धर्मात्मा पुरुष है और पतिव्रताओं में शिरोमणि तुम भी पतिव्रता हो। और नरसुता तेज सह सके न तेरा निर्धूत इस बायस में ही, और ये खुद आया हूं कर दिल को मजबूत।
महाराज
मेरे दूतों की ये सामर्थ्य न हो सकी जो तेरे पति के प्राणों को ले जाए, इसलिए खुद मुझे मजबूर होके आना पड़ा है। देख वो उधर कौन है, वो कौन आ रहा है, देख।
नहीं महाराज, नहीं महाराज, सती हूँ सत के बल से, सती हूँ सत के बल से मैं तुम्हारा पल्ला पकड़ती हूँ। बनाओ मुझे मती विधवा, मैं तुम्हारे पैर पड़ती हूँ।
<laughs> ये मेरा बहुत अच्छा मौका है, अब मुझे अपना काम करना चाहिए। अब मेरा कार्य सिद्ध हो गया, मुझे अब चलना चाहिए।
कहाँ गए महाराज? स्वामी, स्वामी, स्वामी! नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता, मेरे पति को कोई नहीं ले जा सकता। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मैं अपने पति को नहीं जाने दूंगी। ए भगवान, भगवान मैंने ऐसा क्या बुरा किया है प्रभु, कुछ तो रहम खाओ मेरे ऊपर। मैं धरती से गगन तक, ये धरती से गगन तक ढूंढू रे मेरे पिया गए तो कहाँ गए। नहीं, मुझे रोना नहीं चाहिए, नहीं नहीं, मुझे रोना नहीं चाहिए। ये समय मैं रोने धोने में बर्बाद कर दूंगी। मेरे पति के प्राण लेके धर्मराज चले जाएंगे, मुझे उनका पीछा करना चाहिए।
Savitri तुम मेरे पीछे अपने पथ से उड़न पतिव्रता हो चुकी, कर दिया हश्र तूने पति व्रत धर्म, तेरे मालिक का लाशा और ये पड़ा है वहां, जा वहीं एकदम जा वहीं एक।
और मैं कुछ कहूँ ना सुनूं ना सताऊं तुम्हें, साथ चलना प्रभु ना गवारा है क्या। आगे मार्ग विकट ऐसा कह के मुझे भय दिखा के भगाना विचारा है।
आगे बड़ी कठिन रास्ता है, जाओ अपने पति का दाह संस्कार करो।
बहुत कठिन रास्ता है, जान भी जा सकती है,
हाँ, साथ ही साथ जान जा सकती है तुम्हारी, क्यों नहीं?
जान भी जा सकती है। जान प्यारी न प्रिय जीवनाधार है, इन्हें ले जाना जाना सुखारा है क्या।
क्या करेगी?
जान जाए चली पीछा छोड़ू नहीं, एक दफा मर के मरना दोबारा है क्या। मैं नहीं जा सकती महाराज,
क्या मेरे साथ ही चलेगी तू?
साथ ही साथ चलूंगी आपके जहां
साथ ही साथ चलने रब की सुता, अरे फायदा तूने अपना बेचारा है क्या? न्यारा जग से हुआ और वो हमारा हुआ, कहे सच सच किसी का इशारा है क्या? जब तक संयोग तुमसे तुम्हारा रहा और ये बिलग होने पे दावा तुम्हारा है क्या? आओ पीछे ही पीछे और न खाती हो बह, तुम्हें जीवन क्या अपना ये प्यारा है नहीं।
आप ले आए वो आपका हो गया, ना रहा अब मेरा प्राण प्यारा है क्या।
हाँ, अब मेरा है, अब तुम्हारा कुछ नहीं है, वो अब हमारा हो चुका।
सुन लीजिए महाराज,
क्या?
ना रहा अब मेरा प्राण प्यारा है क्या। फिर आपसे कह रही हूँ, जान जाए चली, मरने का गम नहीं है मुझे, जान जाए चली मैं पीछा छोड़ू नहीं, एक दफा मर के मरना दोबारा है।
क्या क्या मरने से भी नहीं डर रही है ये बात?
नहीं महाराज,
<laughs> अरे तेरी दृढ़ता, वो हिम्मत ने आए पतिव्रता, हर तरह से दिया शाद दिल कर मुझे, पत जिलाने की जिद तज और कठिन से कठिन मांग भर मांग भर मांग कर तू मुझे।
Savitri, अपने पति का जीवदान छोड़ करके तू मुझसे कोई भी वरदान मांग सकती है।
जो मैं मांगू वही देंगे महाराज।
हाँ मांग, क्या मांगना चाहती
ए दिवा के पिसर दीन के दुख हरण, दीन अबला पे करके दया की नजर, तो दया के सदन इतने वरदान दो, दासी अर्जी करे दोनों कर जोड़ कर।
हो?
कौन कौन से वरदान मांग रही हूँ आपसे महाराज?
क्या मांगना चाहती हो?
नेत्र खुल जाए सारी, मिले सल्तनत, छूट सब दुख से जाए हमारे ससुर। मेरे जो सास और ससुर हैं वो अंधे हैं, उनकी आंखें खुल जानी चाहिए और उनका गया हुआ राज उन्हें वापस मिल जाना चाहिए।
और अच्छा, क्या
और महाराज मेरे बाबुल के संतान, जो मेरे पिताजी हैं, मेरे सिवा उनके कोई औलाद नहीं है। मेरे बाबुल के संतान हो सौ पिसर, सौ पिसर हो उनके बड़े वीरो नर।
ना Savitri, ये चाह रही हो तुम?
मेरे 100 भाई होने चाहिए। जी हाँ,
जो वर मांगे नृपसुता सो सब दीने तो, जा अब पीछे लौट जा, तू परेशान मत होए। तेरे तेरे पित ससुर को संतलत गद्दी मिले सब दुख भगे। अरे नैनों से अच्छी तौर से ती दिखने उनको लगे।
हाँ महाराज,
तेरे पिता के होंगे सौ पुत्र बांके वीर नर। चिंता न कर, चिंता न कर, चिंता न कर, जा लौट घर। तज आश नपुसुत से तेरा अब कुछ रहा नाता नहीं, इससे तेरा चलना समझ मेरी में कुछ ये आता नहीं। तुम्हारे सासु ससुर की आंखें खुल जाएंगी, गया हुआ राज वापस मिल जाएगा। तुम्हारे पिता के कोई पुत्र नहीं है, उनके 100 पुत्र हो जाएंगे, तुम्हारे 100 भाई। अब मुझे जाने दो।
क्षमा कीजिए महाराज। सुनिए, अभी मत जाइए आप।
क्या कोई और बात बाकी है?
एक बात हो,
जल्दी कहो।
स्वामी ज्ञानी जन पुरुष ऐसा करें बखान, सब कर्मों में मुन निरस तो रखा धर्म प्रधान। आप धर्मराज हैं और सब कर्मों में सब इंसान के लिए धर्म से प्यारा कुछ नहीं होता।
हाँ हाँ, सत्य कहती है।
और महाराज जिसके सामने धर्मराज खड़े हों वो धर्मराज को छोड़ के कैसे चला जाए? मेरा तो जीवन धर्म है और मेरे स्वयं सामने आप खड़े हैं, मैं महाराज आपको छोड़ के कैसे जा सकती हूँ?
मैंने तुझे दे तो दिया जो तू मांग रही है, वो तुझे मैं दे रहा हूं।
ठीक है, आपने जो मैंने मांगा वो दे दिया, लेकिन मैं आपको छोड़ के नहीं जा सकती हूँ क्योंकि धर्म मेरा जीवन है।
कूड़ बचन कह के तने मोह लिया मन मोर, और कोई ले मांग मार जो इच्छा हो तो। अरे जो के अच्छे से अच्छा जचे बर तुझे, मांग ले मांग ले मांग ले, सच कहूं। लेकिन एक बात, पर न जीदान पत का ये तू सुता मांगना, पहले जतला दूं मैं, पहले जतला दूं।
क्या महाराज?
हम तुम्हारी हिम्मत से, तुम्हारे पति पर धर्म से बड़े प्रसन्न है। अपने पति का जीवदान छोड़ करके और भी कुछ मुझसे मांग सकती है।
जो मैं मांगूंगी वही मिलेगा, जो मैं मांगूंगी वही।
हाँ मिलेगा, क्या मांगना चाहे? हाँ मांगो।
जो जबर से जबर आप बर दे सको, मैं मांगती हूँ मगर वो महातुच्छ वर, अतबली अतगुणी धर्मधारी महा, मेरे पतवीर से स्वामी हो 100 किसर।
क्या?
जैसे मेरे पति हैं ऐसे मेरे 100 पुत्र होने चाहिए।
अरे न कुमारी जो मांगा है तूने वही दे रहा हूं तुझे, तेरी इच्छा कबर।
सोच लीजिए महाराज।
अतबली अतगुणी ये धर्मधारी महा तेरे पतवीर से होएंगे 100,
सुनिए महाराज,
तुम्हारे भी पतवीर से 100 पुत्र हो जाएंगे।
मैंने तो बड़ा
अब तुम्हारे मन का मनोरथ हमने सफल कर दिया, अब तुम जा सकती हो।
ठहरिए महाराज,
अभी कोई और बात बाकी है?
आप देवता हैं, देवता कभी झूठ नहीं बोलते, आप झूठ भी बोल लेते हैं।
क्या कह रही हो Savitri, हम क्या झूठ बोले?
जी हाँ महाराज, आपने क्या वर दिया है मुझे?
हम झूठ नहीं कभी बोलते। हम क्या झूठ बोले हैं?
कुछ नहीं दिया आपने।
अरे जो तुमने मांगा वो हमने दिया आपको।
मैंने मांगा मेरे 100 पुत्र होने चाहिए बड़े वीर नर, आपने वरदान दे दिया।
हाँ तुम्हारे 100 पुत्र होंगे।
लेकिन महाराज क्षमा करें, एक बात कहूं आपसे, मेरे पत को तो तुम निजपुरी ले चले, तो किसके वीर से होंगे मेरे 100 किसर?
क्या? इसको तो मैं ले जाऊंगा। ओफ अफसोस,
खुद धर्म हो धर्म ही से कह दीजिए, ठीक दिया है बर, ठीक दिया है बर। इस मनोरथ को श्रीमान करके सफल, तो दया के सदन तुम ये वरदान दो। मैं शरण हूँ शरण, मैं शरण हूँ शरण, मैं शरण हूँ शरण हूँ शरण हूँ।
और तेरी बातों के चक्कर में आके मैंने अरे दे दिया पर न कुछ सोचा समझा जिगर। भूल भारी हुई और बड़ा लाचार हूं, कह दिया जो जुबान से मैं पूरा दूं कर।
Savitri, तूने ऐसा चक्कर में मुझे डाला, ऐसा चक्कर में फंसाया, मुझसे ये बड़ी भूल हुई है कि मुझे अभी तक ये नहीं मालूम रहा कि तू क्या मांग रही और मैं क्या दे रहा हूं।
जय हो महाराज।
लेकिन जो मैंने कह दिया है वो हो करके रहेगा। वो कैसे?
कैसे?
100 पिसर होंगे होंगे न 99, तुम्हारे 100 ही पुत्र होंगे।
लेकिन ठहरिए महाराज, मेरे पति की तो उम्र ही नहीं है।
लेकिन एक वरदान मैं तुझसे मांग रहा हूं, क्योंकि तेरी जो उम्र है 800 साल की है, उसमें से आधी उम्र मुझे दे, जो तेरे पति को मैं जीवदान दे सकूं।
कैसा महाराज? ठीक है महाराज, मैं अपने पति के प्राणों के लिए आधी उम्र तो क्या, अगर आप पूरी उम्र की कहते तो मैं पूरी उम्र दे देती आपको।
नहीं नहीं,
आधी उम्र ले लीजिए।
100 पिसर होंगे होंगे न 99, 400 बस हो पत तेरे की उम्र जी पड़ेगा पहुंचते, और ये पहुंचते तेरे जा जा तू भी उधर मैं भी जाऊं उधर।
धर्मराज महाराज, महाराज जा तो रहे हैं, मेरी गलती को क्षमा करना, मैं कुछ नहीं जानती, अनजान हूँ।
क्या?
जाते जाते समय इतना तो बताते जाइए, कुछ थोड़ा पतिव्रत धर्म मुझे बताते जाइए।
अरे Savitri, मैं तुझे पति धर्म क्या सिखलाऊं, तूने आज उल्टा उल्टा मुझे ही सिखा दिया। अभी और मनुष्यों के मुझे प्राण लेने हैं, जा रहा हूं। बोल सती Savitri की जय हो देवी। जाओ, पति तुम्हारा तुम्हें जीवित मिलेगा। ले अपने पति के प्राण, पति को जिंदा।
उठो, बहुत सो लिए, कहाँ गए थे?
मुझे तो नींद आ गई थी बड़ी जोर से।
हाँ आप तो सो रहे थे ना।
तो चलो लकड़ी लेके चलते हैं, माता पिता चिल्लाएंगे।
अरे छोड़ो, चिल्लाएंगे माता पिता, क्या चिल्लाएंगे माता पिता? अब नहीं चिल्लाएंगे, अब बहुत सी लकड़ी मैं भी काटूंगी और आप भी दोनों काटेंगे और चलेंगे घर।
नहीं चलो चलते हैं, चलो।
चलो चलो चलो।